प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मध्य प्रदेश के रीवा में बने अल्ट्रा मेगा सौर ऊर्जा प्लांट देश को किया समर्पित। पीएम मोदी ने कहा, मध्य प्रदेश साफ सुथरी और सस्ती बिजली का बनेगा हब। गैंगस्टर विकास दुबे के एनकाउंटर पर यूपी के ए डी जी प्रशांत कुमार ने की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, उज्जैन से कानपुर लाते वक्त यूपी एस टी एफ की कार हुई दुर्घटनाग्रस्त, आरोपी विकास दुबे भागने के दौरान एनकाउंटर में हुआ ढेर। तो वहीं भारत में कोरोना के मामले आठ लाख के करीब, मेघालय के अस्पताल में फैला कोरोना, ओ पी डी हुई बंद, पांच लाख के करीब संक्रमित स्वस्थ होकर लौटे घर। जयपुर के महला में किसानों का पड़ाव, चने की फसल तुलाई मांग को लेकर दे रहे धरना, मांगे नहीं मानने पर दिल्ली कूच के लिए निकले थे किसान, प्रशासन ने किसानों को महला में रोका। नमस्कार, News India में आप सभी का स्वागत है और आपके साथ मैं हूं आयुषी नेगी। तो चलिए नजर डाल लेते हैं कुछ अहम खबरों पर। अमेरिका में पढ़ने वाले विदेशी छात्रों के वीजा नियमों में हुए बदलाव को लेकर भारत ने अमेरिका से बात की है, जिससे कि वहां पढ़ रहे भारतीय छात्रों को किसी प्रकार की मुसीबत का सामना न करना पड़े। दरअसल U S immigration and custom enforcement ने घोषणा की है कि उन विदेशी छात्रों को देश छोड़ना होगा जिनके विश्वविद्यालय कोरोना वायरस की महामारी के चलते इस सेमेस्टर में सिर्फ ऑनलाइन कोर्स ऑफर कर रहे हैं। यानी अगस्त महीने से शुरू होने वाली ऑनलाइन कोर्स संस्थानों के छात्र अपनी पढ़ाई अमेरिका में रहकर नहीं कर पाएंगे। जाहिर है कि अमेरिका प्रशासन के इस फैसले के बाद सैकड़ों हजारों भारतीय छात्रों को मौजूदा हालात के बीच अमेरिका छोड़ना पड़ सकता है। इसे लेकर अमेरिका में पढ़ने वाले भारतीय छात्रों को परेशानी को देखते हुए विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला ने अमेरिका के राजनीतिक मामलों के उप विदेश मंत्री डेविड हेल के साथ ऑनलाइन बातचीत की है। ऐसे समय में इमिग्रेशन नियमों में किसी तरह के बदलाव से यहां पढ़ाई करने की चाहत रखने वाले छात्रों को भारी मुसीबत का सामना करना पड़ सकता है। तो वहीं दूसरी तरफ भारत के साथ जारी तनातनी के बीच नेपाल में केबल ऑपरेटर्स ने अपने देश में सभी भारतीय निजी न्यूज चैनलों पर प्रतिबंध लगा दिया है। हालांकि उनके इस प्रतिबंध से दूरदर्शन को बाहर रखा गया है। ये कदम भारतीय न्यूज चैनलों द्वारा नेपाल के कवरेज को लेकर ऑनलाइन स्तर पर हुई भारी आलोचना के मद्देनजर लिया गया है।
इसमें नेपाली नेतृत्व को लेकर खराब छवि पेश की गई थी। भारतीय निजी न्यूज चैनलों पर प्रतिबंध का फैसला विदेशी समाचार वितरक संगठन मल्टी सिस्टम ऑपरेटर्स द्वारा भारत के राष्ट्रीय समाचार नेटवर्क दूरदर्शन को छोड़कर सभी निजी चैनलों पर रोक लगा दी गई है। तो वही विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने कहा है कि कुलभूषण जाधव की जान बचाने को लेकर हम अपने कानूनी विकल्पों का इस्तेमाल करेंगे। हम उनकी जान बचाने को लेकर प्रतिबद्ध है। पाकिस्तान ने एक दिन पहले ये दावा किया था कि जाधव ने रिव्यू पिटीशन दायर करने से इनकार कर दिया है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने कहा है कि हमें पता चला है कि पाकिस्तान की ओर से ऐसा दावा किया गया है कि कुलभूषण जाधव ने रिव्यू पिटीशन दायर करने से मना कर दिया है। जाधव पर पाक का दावा दूरगामी है। भारत जाधव को बचाने के लिए सभी कानूनी विकल्प तलाश रहा है। इससे पहले पाकिस्तान की जेल में कैद कुलभूषण जाधव के मामले में पूछे जाने पर विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने कहा था कि हम कूटनीतिक माध्यमों से कोशिश कर रहे हैं कि जाधव के मामले में आई सी जे के फैसले को पूर्ण और प्रभावी रूप से लागू किया जाए। इसके साथ ही मंत्रालय ने कहा कि भारत ने जाधव तक बेरोक टोक पहुंच के पहुंच होने की मांग की है ताकि उनके पास मौजूद विकल्पों पर चर्चा की जा सके। तो वहीं आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मध्य प्रदेश के रीवा स्थित सबसे बड़े सौर प्लांट का उद्घाटन किया। ये एशिया का सबसे बड़ा प्लांट है जिसकी पी एम मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए शुरुआत की है। यहां अपने संबोधन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि आज रीवा ने इतिहास रच दिया है। जब जब हम इस प्लांट का वीडियो आसमान से देखते हैं तो लगता है कि हजारों सोलर पैनल फसल बनकर लहरा रहे हों। रीवा का सोलर प्लांट इस पूरे क्षेत्र को ऊर्जा का केंद्र बनाएगा। इससे एम पी के लोगों को लाभ मिलेगा और दिल्ली में मेट्रो को भी बिजली मिलेगी। पी एम मोदी ने कहा कि अब रीवा वाले रीवा वाले शान से कहेंगे कि दिल्ली की मेट्रो हमारा रीवा चलाता है। इसका लाभ मध्य प्रदेश के गरीब, मध्यम वर्गीय लोगों, किसान और आदिवासियों को होगा। आज भारत सौर ऊर्जा के मामले में टॉप के देशों में शामिल है। पी एम ने कहा कि बिजली की जरूरतों के हिसाब से सौर ऊर्जा अहम है, सरकार इसे विस्तार दे रही है। साथ ही पी एम मोदी ने कहा कि आत्मनिर्भर के विषय में इकोनॉमी एक जरूरी पक्ष है। वर्षों से यही मंथन है कि अर्थव्यवस्था की सोचे या फिर पर्यावरण की, लेकिन भारत ने दिखाया है कि दोनों को एक साथ किया जा सकता है। तो वही दूसरी तरफ आठ पुलिसकर्मियों की हत्या के मास्टरमाइंड विकास दुबे का एनकाउंटर कर दिया गया है। एनकाउंटर में गंभीर रूप से घायल हुए विकास दुबे की मौत हो गई है। इस एनकाउंटर में कुछ पुलिसकर्मी भी घायल हुए हैं, जिनका फिलहाल अस्पताल में इलाज जारी है। गौरतलब है कि विकास दुबे को कानपुर ला रही एस टी एफ के काफिले की गाड़ी आज सुबह दुर्घटनाग्रस्त हो गई थी। हादसा कानपुर टोल प्लाजा से पच्चीस किलोमीटर दूर हुआ। बताया जा रहा है कि जब गाड़ी दुर्घटनाग्रस्त हुई उस वक्त विकास दुबे हथियार छीनकर भाग निकला।
जहां घटनास्थल से सात से आठ किलोमीटर की दूरी पर विकास दुबे और पुलिस के बीच मुठभेड़ हुई। इस दौरान मुठभेड़ में विकास दुबे गंभीर रूप से घायल हुआ, जिसे तुरंत लाला लाजपत राय हॉस्पिटल लाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया।
बानवे बटा बीस धारा एक सौ सैंतालीस, एक सौ अड़तालीस, एक सौ उनचास, तीन सौ दो, तीन सौ सात, तीन सौ चौरानवे, एक सौ एक सौ बीस बी तथा seven C L A act जो आठ पुलिसकर्मियों के शहीद होने से संबंधित है, में वांछित मुख्य अभियुक्त विकास दुबे, जिसकी हिस्ट्री शीट संख्या एक सौ उनचालीस ए है, को उज्जैन मध्य प्रदेश पुलिस द्वारा गिरफ्तार किए जाने के पश्चात उत्तर प्रदेश पुलिस व एस टी एफ द्वारा आज दिनांक दस सात बीस को कानपुर नगर लाया जा रहा था। कानपुर नगर भौती के पास प्रातः लगभग साढ़े छः बजे पुलिस का उक्त वाहन दुर्घटनाग्रस्त होकर पलट गया, जिससे उसमें बैठे अभियुक्त व पुलिसजन घायल हो गए। इस दौरान अभियुक्त विकास दुबे उपरोक्त ने घायल पुलिसकर्मी की पिस्टल छीनकर भागने की कोशिश की। पुलिस टीम द्वारा पीछा कर उसे घेर कर आत्मसमर्पण करने हेतु कहा गया, किंतु वह नहीं माना और पुलिस टीम पर जान से मारने की नीयत से फायर करने लगा। पुलिस द्वारा आत्मरक्षार्थ जवाबी कार्रवाई की गई, जिसमें वो घायल हो गया, जिसे तत्काल ही इलाज हेतु अस्पताल ले जाया गया, जहां इलाज के दौरान अभियुक्त विकास दुबे की मृत्यु हो गई। उस घटना में चार पुलिसकर्मी घायल हुए हैं। इसके अतिरिक्त एस टी एफ के दो कर्मी घायल हैं। उक्त अभियोग में कुल इक्कीस अभियुक्त नामजद थे तथा साठ से सत्तर अन्य अभियुक्त थे।
तो वहीं दूसरी तरफ अब उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने विकास दुबे के एनकाउंटर पर सवाल उठा दिए हैं। समाजवादी पार्टी के प्रमुख ने कहा है कि भारतीय जनता पार्टी इस मामले में साजिश करने में लगी है। जिस तरह से समाजवादी पार्टी का नाम दिलवाया जा रहा है, बी जे पी वाले चाहते हैं कि दूसरों पर आरोप थोप दिया जाए। अखिलेश यादव ने मांग करते हुए कहा कि विकास दुबे के पिछले पांच साल के फोन रिकॉर्ड निकाले जाएं ताकि ये सामने आ सके कि उसका किससे संबंध था। अखिलेश ने कहा कि कौन नेता उसे बचा रहे थे, कौन पुलिस वाले उसके साथ थे, ये सब साफ होना चाहिए। पूर्व सी एम ने यह भी कहा कि अगर इसमें समाजवादी पार्टी के नेताओं का नाम होगा तो वो भी सामने आ जाएगा, लेकिन इसकी जांच होनी चाहिए और सबके सामने सच आना चाहिए।
तो वही उत्तर प्रदेश में लगातार बढ़ते कोरोना मामलों को देखते हुए फिर से लॉकडाउन लगाया जा रहा है। प्रदेश में शुक्रवार रात दस बजे से तेरह जुलाई की सुबह पांच बजे तक लॉकडाउन का आदेश जारी किया गया है। हालांकि इस दौरान अस्पताल और अन्य जरूरी सामान की दुकानें खुलेंगी। प्रदेश में बढ़ते कोरोना केस पर नियंत्रण की कोशिश के तहत मुख्य सचिव राजेंद्र तिवारी ने लॉकडाउन के आदेश जारी किए हैं। इस दौरान सभी शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों के बाजार, हाट, गल्ला मंडी और कार्यालय बंद रहेंगे। हालांकि इस दौरान आवश्यक सेवाओं पर किसी प्रकार की रोक नहीं रहेगी। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की ओर से जारी आंकड़ों के मुताबिक देश में पिछले चौबीस घंटों में छब्बीस हजार पाँच सौ छह नए मामले सामने आए हैं, जबकि चार चार सौ पिचहत्तर लोगों की मौत हो चुकी है। इसके बाद देश भर में कोरोना पॉजिटिवों के मामलों की कुल संख्या सात लाख तिरानवे हजार आठ सौ दो हो गई है और चार लाख पिचानवे हजार पाँच सौ तेरह लोग ठीक भी हो चुके हैं या फिर उन्हें अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है और अब तक इक्कीस हजार छह सौ चार लोगों की मौत हो चुकी है। तो वहीं उत्तर भारत में कई राज्यों में गुरुवार को जबरदस्त बारिश हुई, वहीं कुछ इलाकों में हल्की बारिश भी देखने को मिली है। मौसम विभाग के मुताबिक दस जुलाई यानी कि आज से कई राज्यों में भारी बारिश हो सकती है। इसके मद्देनजर अलर्ट भी जारी किया गया है। हिमाचल प्रदेश में मौसम विभाग ने बारह जुलाई तक भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले चौबीस घंटों के दौरान असम, अरुणाचल प्रदेश, उप हिमालय पश्चिमी बंगाल, सिक्किम, बिहार, पूर्व और मध्य उत्तर प्रदेश के कुछ इलाकों में मध्यम से भारी बारिश हो सकती है। कोंकण, गोवा, तटीय कर्नाटक, रायलसीमा, तमिलनाडु के कुछ हिस्सों में और केरल में एक या दो जगहों पर भारी बारिश के आसार है। स्काईमेट वेदर रिपोर्ट के मुताबिक उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, उत्तर पंजाब, उत्तर हरियाणा, विदर्भ, मराठवाड़ा, आंतरिक कर्नाटक, तेलंगाना के कुछ हिस्सों और दक्षिण और पूर्व मध्य प्रदेश, झारखंड, ओडिशा, छत्तीसगढ़, तटीय आंध्र प्रदेश, गंगेय पश्चिम बंगाल के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश की भी उम्मीद है। तो वहीं जम्मू कश्मीर, गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद, दिल्ली, गुजरात और शेष मध्य प्रदेश में हल्की बारिश की संभावना है। तो फिलहाल रुकते एक छोटे से ब्रेक के लिए, आप देखते रहिए News India.
तो ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का। बढ़ते आगे, उत्तर प्रदेश के बागपत जिले में आपराधिक वारदातें रुकने का नाम नहीं ले रही। ताजा मामला थाना सिंघावाली अहीर क्षेत्र का है, जहां पुलिस चौकी से चंद दूरी पर मोटरसाइकिल सवार बदमाशों ने हथियार की नोक पर एक फाइनेंस कंपनी के एजेंट से लूट की वारदात को अंजाम दिया है और सतानवे हजार रुपए लूटकर फरार हो गए। घटना की सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची और सी सी टी वी के आधार पर फिलहाल मामले की जांच की जा रही है।
शर्मा नाम का व्यक्ति जो भारत फाइनेंस कंपनी में कलेक्टिंग कलेक्टिंग एजेंट का काम करता है, वो अपनी मोटरसाइकिल से जा रहा था। वहाँ टेढ़ा चौकी से आगे पेट्रोल पंप से थोड़ा आगे चल के स्कूल से थोड़ा आगे पीछे से उसका कहना है कि तीन मोटरसाइकिल सवार आए और उन्होंने जो है हमको तमंचे के बल पे डरा धमका करके हमारे बैग को छीन लिए, जिसमें हमारे लगभग सत्तानवे हज़ार छः सौ रुपये थे। इस प्रकरण की वहाँ जांच की जा रही है और जांच करने के बाद जो भी विधिक कार्रवाई होगी वो की जाएगी।
तो वही अगली खबर भी बागपत से है, जहां जिले में अपराधियों के हौसले इस कदर बुलंद हैं कि एक के बाद एक वारदातों को अंजाम देकर पुलिस को खुली चुनौती दी जा रही है। ताजा मामला चांदीनगर थाना क्षेत्र का है, जहां बेखौफ बदमाशों ने पूर्व प्रधान की बेटी पर फायरिंग कर मौके से फरार हो गए। मामले की सूचना मिलने से मौके पर पहुंची पुलिस ने घायल युवक को अस्पताल में भर्ती करवाया है। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की तफ्तीश में जुटी है।
थाना चांदीनगर में आज दोपहर को लगभग साढ़े बारह बजे के एक घटना की सूचना मिली कि डोला नहर पे जो खट्टा प्रहलादपुर से जो डोला को रास्ता जाता है, उस पे दीपक नाम का एक व्यक्ति जा रहा था जो रहने वाला सलावतपुर खेड़ी का है। उसका कहना है कि पीछे से दो बदमाश आए, अज्ञात बदमाशों ने हमारे ऊपर फायर कर दिया। इस प्रकरण की जांच की जा रही है और जांच करके जो भी विधिक कार्रवाई होगी वो की जाएगी।
खेड़ी से डोला जा रहा था, खट्टा डोला के रास्ते में बीच में जब भी पहुंचा तो एक ट्वेल पड़े वहाँ, मोटरसाइकिल रोक के अपनी बाथरूम करने लगा। जैसे ही अपना बाथरूम करके घूमा तो पीछे से दो बाइक सवार थे मोटरसाइकिल पर, उनके पे नंबर प्लेट भी नहीं थी। तो गोली मार के पिछले वाले ने गोली, पिछला जो हरी चेक की शर्ट पहनने वाले जिन्हें जय पहचाना, और कोई था नहीं उस टाइम जंगल में। हाँ नहीं किसी पे किस पे मान लिया बिना उसके किसको कह दे जब पहचाना नहीं कोई।
किसी पे शक? पुलिस को सूचना?
पुलिस को थाना चांदीनगर को भी सूचना दे दी थी।
देर रात पुलिस और एस टी एफ टीम के साथ पच्चीस हजार के नामी बदमाश राहुल की मुठभेड़ हो गई, जहां दोनों ओर से चली गोलियों में राहुल घायल हो गया। घायल बदमाश को अस्पताल में भर्ती करवाया गया, जहां राहुल ढाई लाख के नामी बदमाश हरीश भौरा कला गिरोह का सक्रिय सदस्य है, जो कि पिछले नौ सालों से फरार चल रहा था।
मिली थी कि एक हमारे यहाँ से वांछित चल रहा है बदमाश राहुल सिसोली, इस पर पच्चीस हज़ार का इनाम है, हत्या लूट आदि के इस पर मुकदमे हैं करीबन एक दर्जन। और हमारे यहाँ से पिछले साल इसने एक स्कॉर्पियो लूटी थी, उसके ड्राइवर की हत्या कर दी थी, उसमें वांछित चल रहा था। उसके यहाँ मूवमेंट की सूचना थी। एस टी एफ ने ये सूचना हमारे एस ओ बड़ौत के साथ साझा की और जॉइंट ऑपरेशन में आज यहाँ पर उसको रोकने का प्रयास किया गया। जब बदमाश आया है मोटरसाइकिल से तो हमारी टीम ने उसको रोकने के लिए जब इशारा किया तो रुका नहीं, फायर करके भागा। उसका पीछा किया गया, वो लगातार फायरिंग करता रहा। यहाँ जहाँ पर हम खड़े हैं यहाँ पर बदमाश को गोली लगी और वो गिर गया। उसकी मोटरसाइकिल भी यहीं मौके पे पड़ी है, उसमें घायल है। उस बदमाश को अस्पताल भिजवा दिया गया है।
तो वही अब खबर यू पी के हजरतपुर थाना क्षेत्र से है, जहां चिकित्सा कर्मी की लापरवाही के खामियाजा प्रसूता अपनी जान देकर उसे भुगतना पड़ा। दरअसल हैदरपुर निवासी प्रसूता अपने परिजनों और आशा कार्यकर्ता डिलीवरी के लिए जिला महिला अस्पताल पहुंची थी, लेकिन अस्पताल में तैनात स्टाफ ने प्रसूता को देखना तक मुनासिब नहीं समझा और कोरोना की जांच कराने के लिए उसे जिला अस्पताल भेज दिया गया। इस दौरान महिला की हालत बिगड़ गई, जहां उसे दूसरे अस्पताल ले जाने के लिए किसी प्रकार का वाहन तक उपलब्ध नहीं कराया गया। इस दौरान हालत बिगड़ने से प्रसूता की बीच सड़क पर ही मौत हो गई। तो वही मामले की जानकारी लगने पर सी एम ओ दोषियों के खिलाफ जांच के बाद कार्रवाई की बात कर रहे हैं।
महिला अधीक्षक जो है उनसे बात हुई थी इस बारे में, उन्होंने मुझे बताया है कि ये महिला जो है अट्ठारह जून को हजरतपुर आई थी हैदराबाद से और इसका ये पांचवा बच्चा था और आठ महीने की इसकी प्रेगनेंसी थी। इसी ये म्याऊं पी एच सी से हमारे यहाँ रेफ़र होकर आई थी, जिसमें कि इसे एंटीपार्टम हेमरेज इसे हो रहा था, जिसके कारण इसका जो है ये शरीर इसका पीला पड़ा हुआ था, स्वेलिंग थी, सांस इसकी उखड़ी हुई थी। इसकी पूर्व में जो है कोई भी जांच नहीं हुई थी, जैसे अल्ट्रासाउंड है इसका, कोई हीमोग्लोबिन की जांच, ब्लड की और भी कोई जांच इसकी नहीं हुई थी। इस कारण इसे जो है यहाँ साढ़े बारह बजे एडमिट किया गया था और इसे जो है कोविड टेस्ट के लिए रेफ़र किया गया था जिला अस्पताल। इसी दौरान इसकी मृत्यु हो गई।
सर, कोविड टेस्ट के लिए ये जब महिला अस्पताल से पुरुष अस्पताल जा रही थी तो इसे पैदल ही भेज दिया गया, कोई वाहन उपलब्ध नहीं करवाया गया, कुछ नहीं, और रास्ते में सड़क पर ही उसकी डेथ हो गई।
इसके बारे में मैं आपको जो जांच है जांच करके बता पाऊँगा।
जांच करा के लाओ जाके, हम यहाँ भर्ती कराने आए।
किस चीज़ की जांच के लिए बोला?
कोरोना की।
फिर
फिर वहाँ पहुँचे मर्दाने अस्पताल तक, तब तक वो खत्म हो गए।
एक्सपायर हो गया।
हाँ, हाँ नहीं, मर्दाने पहुंच गए थे,
तो ऐसी हालत में आपने यहाँ भर्ती नहीं कराया था उनको?
करा दिया था।
फिर
फिर यहाँ देखा ही नहीं कि जांच करा के लाओ जाके।
तो रास्ते में मौत हो गई थी।
पहुंच पाए थे भैया, जब ही वो
इसमें डॉक्टर की लापरवाही है।
पहुंच पाए थे। वहाँ एक लड़की सी खड़ी थी, तो उन्होंने कहा, तो उन्होंने कहा एक बजे कितने बजे का टाइम है, कहीं अब अब लेकर आए हो, अब ले।
तो वही अगली खबर उत्तर प्रदेश के कानपुर से है, जहां शराब पीने से रोकने के चलते बाप बेटे के बीच हुए विवाद में रिटायर्ड फौजी ने अपने बेटे को गोली मार दी। आपको बता दें कि सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पंचनामा भर जिला अस्पताल पहुंचाया है।
से हमारे पास में पुलिस एक बॉडी लेके आई है जिसका इलाज मेडिग्राम में हुआ है शायद, वो जो है उसको डेड बॉडी लेके आए हैं। इसका नाम है रोहित, उम्र है इसकी इक्कीस साल और पिता का नाम है इसका अशोक। जैसे बताया जा रहा है कि इसके पिता ने ही इसको, कोई रिटायर्ड फौजी है, इसका कोई कहा सुनी कोई गाली गलौच हुई है जिसमें उसको गोली वोली मार दी है। तो गोली लगने के बाद में ये ब्रॉड डेड यहाँ पर आया है। इसकी बॉडी जो है मोर्चरी में रखवाई जा रही है। उसकी परमिशन मुझसे लेने के लिए आया तो मैंने उसकी परमिशन कर दी है। हमारी जानकारी में फ़िलहाल इतना ही है, है जी। हाँ, कल इसका जो है इसका पोस्टमार्टम होगा। अगर डी एम साहब इसका आदेश करेंगे तो हो सकता है रात को भी हो जाए, वरना तो कल सुबह जो है इसका पोस्टमार्टम होगा।
हमारे ताऊ जी है, इनकी सहेली आई थी, तो थोड़ी सी बस ये शराब पी रहे थे, तो ये लड़का था इनका रोहित, ये इनको समझा रहा था, तो बस ऐसे ही उन्होंने शराब पी रखी थी, तो इनके वो पहले तो हम छूट छटा सी हुई, तो फिर उनके गलती से गोली लग गई। बस पूरी घटना यही। और फिर ये मेरा दोस्त है निशांत, ये उसको मेडिग्राम हॉस्पिटल में ले गया, और एक लड़का और था सचिन, तो उसे मेडिग्राम में तो बस फिर वहाँ पता चला कि डेथ हो गई।
मनियारन का गांव काकरकुई है, जहां पे आज सूचना मिली कि एक रोहित नाम के युवक को जो है गोली लगने से और गंभीर अवस्था में उसको अस्पताल के लिए उसको भेजा गया है। अस्पताल में जाके जानकारी करी गई और गांव में जानकारी करी गई तो प्रथम दृष्टया ये जानकारी हुई है कि पिता और पुत्र के मध्य शाम को किसी वक्त विवाद हुआ है, जिसमें पिता ने संभवतः शराब के नशे में, जैसा कि बताया जा रहा है कथित रूप से, अपने बेटे को लाइसेंसी बंदूक से गोली मार दी है। अभी इसमें कोई तहरीर प्राप्त नहीं हुई है। प्रथम दृष्टया ये हत्या का ही मामला लग रहा है। इसमें तहरीर के प्राप्त होने के बाद में आगे कार्रवाई की जाएगी।
तो वहीं दो हज़ार तेरह में आई आपदा से सीख लेते हुए अब जिला प्रशासन पौड़ी ने ऐसे क्षेत्रों का चयन किया है जो क्षेत्र नो नेटवर्क जोन में आते हैं। इसी के मद्देनजर जिला प्रशासन ऐसे ग्रामीण क्षेत्रों में संपर्क सूत्र स्थापित करने के लिए सैटेलाइट फोन देने जा रहा है।
हमारे पूरे पौड़ी जनपद के पंद्रह ब्लॉकों में जिन गांवों में नो नेटवर्क जोन है, बिल्कुल किसी भी प्रकार से किसी भी कंपनी का नेटवर्क नहीं आता है और आपदा प्रोन है, ऐसी जगह पर हम उन जग ग्रामों के प्रधानों को या प्रधान के प्रधान अगर लेने को तैयार नहीं है तो कोई ऐसी जनता के व्यक्ति को जो जिम्मेवारी से उसको रखें। करीब चालीस गांव में ये सेट फोन हमारे ज़िले में एस डी आर एफ के द्वारा दिए जा रहे हैं।
वहीं नैनीताल की नैनी झील में एक महिला का शव मिलने से इलाके में सनसनी फैल गई। दरअसल मॉर्निंग वॉक पर गए स्थानीय लोगों ने एन सी सी बोट स्टैंड से निकट एक झील में एक महिला का शव तैरता हुआ देखा, जिसकी सूचना मिलने पर मल्लीताल पुलिस मौके पर पहुंची और शव को झील से बाहर निकालकर पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल भिजवाया।
लिए ये लक्ष्मी कतिरा नाम बताया है, उनके बच्चे ने आकर शिनाख्त की है और ये हंस निवास की रहने वाली हैं और मानसिक रूप से बीमार भी थी। उनके द्वारा बताया गया था इलाज चल रहा है और ये बाकी इनका पंचायतनामा भरा जा रहा है और बाद पी एम रिपोर्ट ही कंफर्म होगा कि क्या कारण है मृत्यु का। ये मंदिर के द्वारा सूचना दी गई थी कि बॉडी जो है झील में उल्टे शव उल्टा पड़ा है, तब तुरंत पुलिस मौके पर पहुंची, तब निकाल कर जो है जल पुलिस के माध्यम से निकलवाई है, तब तब बॉडी बाहर निकलवाई।
तो वहीं उत्तराखंड के सितारगंज में दो दिन से लगातार हुई बारिश के कारण किसानों के सामने समस्या खड़ी हो गई है। दरअसल सिंचाई विभाग की लापरवाही के चलते अपर बैगुल नहर चौक हो गई है और नहर का सारा पानी खेतों से होकर बहने लगा।
हुई है। इसमें जो नदी में पानी छोड़ा गया है, कल रात अचानक पानी छोड़ दिया। ये सबसे ज़्यादा लापरवाही सिंचाई विभाग की। इनसे कई बार कहा गया कि आप नहर की सफाई कराइए, इन नहर की सफाई ना करा के पानी एकदम छोड़ दिया, जिससे जो नदी में कचरा भरा हुआ था वो आके फाटक पे बंद हो गया और फाटक बंद होने की वजह से वो पानी ऊपर खेतों की तरफ चढ़ गया, जिससे हमारा दो ढाई एकड़ का नुकसान हो गया है। पूरी मट्टी बह गई है खेतों की और ये सबसे ज़्यादा लापरवाही सिंचाई विभाग की रही है इसमें।
विभाग की लापरवाही की वजह से जो नहरों की सफाई नहीं हुई है, इस वजह से आके नदी का जो कचरा फाटक में आके बंद हो गया और नहर का पानी जो है सब खेतों में जाके खेत बह गए और उसमें धान की फसल बर्बाद हो गई। बीस पच्चीस एकड़ फसल का नुकसान हुआ है। ये सिंचाई विभाग की लापरवाही है और ये हर एक बरसात में ही ऐसा होता है। ये पूरा इस तरफ ध्यान नहीं देते हैं।
तो वहीं अगली खबर उत्तराखंड के बाजपुर से है, जहां स्थानीय प्रशासन ने न्यायालय के आदेश पर राष्ट्रीय और राजकीय राजमार्ग के किनारे बने धार्मिक स्थलों को हटाने की कवायद शुरू कर दी है, जिसके चलते आज भारी सुरक्षा बल के बीच धार्मिक स्थलों को जे सी बी की मदद से हटाया गया है।
उच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय द्वारा निर्देश दिए गए थे कि जो भी लोक पार्क हैं, लोक मार्ग हैं, जहाँ पर पब्लिक का बहुत ज़्यादा आवागमन रहता है, वहाँ पर कोई अनधिकृत धार्मिक संरचनाएं यदि बनाई गई हैं तो उसके बारे में हटाने के निर्देश थे। उसी में शासन द्वारा जो पॉलिसी बनाई गई है उसी क्रम में अड़तीस स्ट्रक्चर बाजपुर में चिन्हित किए गए थे। तो उसी के क्रम में हम लोग लगातार जो धार्मिक संरचनाओं के प्रबंधन करने वाले लोग हैं उनसे वार्ता करके उनको अनुपालन सुनिश्चित करवा रहे हैं। और पूर्व में भी कई धार्मिक संरचनाएं हटाई गई हैं या पुनर्स्थापित की गई हैं। आज भी जो हमारा नैनीताल मुख्य मार्ग है उस पर एक मंदिर है, उसको वहाँ से उनकी सहमति के बाद हटा दिया गया है। और इसके अलावा मस्जिद, यहाँ पर जो जामा मस्जिद है उनका भी जो अतिक्रमित भाग है उन्होंने उसको तोड़ना प्रारंभ किया।
तो वही अगली खबर भी बाजपुर से है, जहां आए दिन अतिक्रमियों के हौसले बुलंद होते जा रहे हैं। यहां अतिक्रमियों ने सरकारी दीवार पर ही अतिक्रमण कर लिया। तो वही स्थानीय प्रशासन ने अतिक्रमणकारियों पर कार्रवाई करने के लिए प्राधिकरण विभाग को मामले से अवगत कराया है।
ग्राम ये भवना इस्लाम नगर में खसरा नंबर एक सौ अड़सठ है, जो कि विभिन्न श्रेणियों में कुछ तो रामलीला के नाम है, कुछ हमारी श्रेणी छः दो आबादी में है, कुछ तहसील के नाम है। इसमें कई वर्गों कई कैटेगरी के नाम जमीन है। इसमें इसमें दुकानें कम से कम दो हज़ार छः पाँच से पुरानी दुकानें बनी हुई हैं। इसमें अभी हाल में एक प्रकरण सामने आया, कोई बगल में गोपाल खोचड़ जी है, उन्होंने इसको दु, दु, दुकान का रिपेयर करके इसको रिपेयर किया है। उसके खिलाफ हम लोग आप जो परिज्ञान में आया तो उसको हम इसके खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं और उसको विकास प्राधिकरण को लेकर।
तो वही जयपुर सहित प्रदेश भर में आज से एक सौ आठ एम्बुलेंस कर्मचारियों ने सांकेतिक विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिया है। प्रदेश भर में सभी एम्बुलेंस कार्मिक काली पट्टी बांधकर और एम्बुलेंस पर काला झंडा लगाकर आठ घंटे का कार्य करते हुए विरोध जता रहे हैं। दरअसल राजस्थान एम्बुलेंस कर्मचारी यूनियन के बैनर तले वेतनमान में बढ़ोतरी सहित कई मांगों को लेकर ये सांकेतिक आंदोलन किया जा रहा है।
में एम्बुलेंस कर्मचारी जो अपनी मांगों को लेकर नवंबर दो हज़ार उन्नीस से संघर्ष है, लेकिन आज तक भी आ, सरकार द्वारा कर्मचारी की मांगों को पूरा नहीं कर किया गया है। और बीच में कोरोना काल आ गया है, इस चक्कर में हम लोगों ने भी वार्ता में उनसे सहमत थे कि ठीक है, कोरोना का समय है और सबको मिलकर इसके लिए सेवा करनी चाहिए जनता की। तो सभी एक सौ आठ कर्मचारियों ने बहुत अच्छा सराहनीय काम किया, लेकिन उनको मांगों को नहीं मानने के कारण उनको परिवार के सामने रोजी रोटी कमाने, रोजी रोटी से जो वेतन मिल रहा है उससे काम नहीं चल रहा है। लेकिन बार बार मांग करने के बाद भी आज तक इसकी मतलब मांगों को स्वीकार नहीं किया गया या उनकी समस्याओं को हल नहीं किया गया। इसलिए आज से एम्बुलेंस कर्मचारी पूरे आंदोलन पे हैं और आंदोलन का पहला दिन आज पूरे प्रदेश में एम्बुलेंस वाहनों पर काला झंडा और एम्बुलेंस कर्मी काली पट्टी बांध कर कार्य करेंगे और चौदह तक ये लगातार ऐसा ही करेंगे। अगर चौदह तक सरकार।
तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए News India.